हाय एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपना YouTube channel R K study पे। मैं हूं रविंद्र कुमार। गाइज आज हम लोग Technical Drawing में दूसरा लेक्चर लेंगे, जिसमें आज हम आप सभी को circuit of fan regulator, मैंने fan regulator का किस तरह से सर्किट बनता है उसका आज हम इस वीडियो में बताएंगे, क्योंकि ये पूछा जाता है, आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है। डायरेक्ट जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वही आपको Technical Drawing में हम पढ़ा रहे हैं। और एक क्वेश्चन और पूछा जाता है highway of truck line diagram, यानी trunk line diagram highway का किस तरह से बनता है ये पूछा जाता है। दो सवाल हैं जो कि आज के वीडियो में हम लोग समझेंगे और ये आपके पाँच मार्क्स फिक्स हैं। या तो आपको fan regulator पूछ दे सकता है कि आप fan regulator का सर्किट बनाइए, या Highway of trunk line का डायग्राम बनाइए, ठीक है। तो हमने बताया है शुरू में ही कि आपको कोई भी मिनी ड्राफ्ट वगैरह खरीदने की ज़रूरत नहीं है, आप पेंसिल और इंच के माध्यम से बना सकते हैं। बस आपके दिमाग पे लोड होने चाहिए कि fan regulator किस तरह से बनाएंगे। अगर थोड़ा बहुत गलती भी है तो कोई दिक्कत नहीं है, बट आपके अंदर कॉन्फिडेंस होना चाहिए, जो चीज़ बना रहे हैं सही बना रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ रहेगी आपके अंदर तो आप लोग कर सकते हैं और Technical Drawing में अच्छे से नंबर ला सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इससे रिलेटेड आपको वीडियो इस चैनल पे मिलती रहती है। तो चलिए गाइज आज की जो लेक्चर है हमारी उसको देखते हैं और समझते हैं। तो गाइज सबसे पहले हम लोग fan regulator के जो डायग्राम है उसको देखेंगे। आपसे डायरेक्ट से, जो आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ दिया जाता है, या जो क्वेश्चन है वो डायरेक्ट इस तरह से लिखा जाता है कि fan regulator का परिपथ आरेख खींचिए, यानी circuit of fan regulator, यानी आपको fan regulator का सर्किट बनाने हैं तो आपको किस तरह से बनाने हैं इस फिगर के माध्यम से ध्यान से देखिएगा, ठीक है। Fan regulator का ये यहाँ पे आपका सर्किट दिया गया है, जहाँ सबसे पहले आपको यहाँ हमको इनपुट और आउटपुट दो चीज़ देने होते हैं। इनपुट से हम लोग स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले आपको एक इनपुट देना है, ठीक है, जहाँ पे आप यहाँ पे 220 वोल्टेज से लेके, ठीक है, 50 हर्ट्ज तक दिया गया है। आप जितना यहाँ पे लिखना चाहें लिख सकते हैं। यहाँ पे एक इनपुट होगा, एक यहाँ पे आपके आउटपुट होगा। याद रहे आउटपुट के पास एक लोड फैन रहना चाहिए, जो कि इस तरह बॉक्स में आपको यहाँ पे बनाने हैं, ठीक है। बाकी बात आपको क्या करना है, एक बॉक्स बनाना है। ऐसे आप याद रखेंगे तो याद हो जाएगा कि एक बॉक्स बनाना है, ठीक है। एक बॉक्स में आपको इस तरह से कुछ लाइन खींच देने हैं चारों तरफ, ठीक है। एक आउटपुट एक इनपुट होने चाहिए। दूसरी बात ये कि याद रखना चाहिए कि आपके पास प्रतिरोध होने चाहिए, हर जगह प्रतिरोध लगा दीजिए। तो याद रखिएगा दो तीन प्रतिरोध लगाने हैं, एक यहाँ पे लगा दीजिए, एक यहाँ, और वहाँ पे दिखा दीजिएगा कि R one R two R three है। ये आपके प्रतिरोध हो गए, ठीक है। और ये हमारे जो है यहाँ पे हमारा गाइज यहाँ पे हमारा ट्रांजिस्टर लगा है, जो दो ट्रांजिस्टर है तो एक लास्ट में लगा है और एक यहाँ पे बीच में लगा है, तो ये याद रखिएगा, ठीक है। बहुत ही सिंपल fan regulator का सर्किट है, कुछ इस तरह से यहाँ पे बनाने हैं, ठीक है। एक और fan regulator का परिपथ है, आप थोड़ा बहुत भी मिस्टेक करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे देख सकते हैं ये भी fan regulator का परिपथ है, सेम टू सेम बनाया गया है, लेकिन इसमें प्रतिरोध देखिए कैसे दिए गए हैं, उसमें कैसे थे, ठीक है। और यहाँ पे देखिए ये तो दोनों सेम ही है, जो हमारा यहाँ पे ट्रांजिस्टर लगा है सेम टू सेम है। ये है इलेक्ट्रॉनिक fan स्पीड regulator, यानी जो हमारे fan regulator होते हैं वो कई प्रकार से होते हैं, तो सबके अलग-अलग बनेंगे, ठीक है। तो आप इस तरह भी बना सकते हैं, उस तरह भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बट अपने अंदर कॉन्फिडेंस होना चाहिए और सही चीज़ बनाइएगा, ठीक है। और यहाँ पे लोड फैन लगाना ही लगाना है आपको, यहाँ पे सिर्फ ओनली इनपुट दिख रहा है, लेकिन आपको यदि दो दे देते हैं इनपुट आउटपुट तो और अच्छा होगा, ठीक है। तो आपको कुछ इस तरह से फिगर fan regulator के बनाने हैं। और बेहतर बनाने के लिए आप कुछ इस तरह से जो fan regulator है बना सकते हैं। यहाँ पे आप इनपुट आउटपुट देंगे जो भी आपका वोल्टेज होगा। दूसरी बात कि यहाँ पे नीचे आपने यहाँ से जब अपनी आउटपुट दी, इनपुट दी, सॉरी इनपुट दी यहाँ पे, तो आप यहाँ पे हमने बताया कि यहाँ पे अपने ट्रांजिस्टर लगाने हैं, ठीक है। तो दो ट्रांजिस्टर होते हैं, एक तो एन पी एन और पी एन पी ट्रांजिस्टर होते हैं, तो ये आपके लगाने हैं। यहाँ पे अपना ट्रांजिस्टर, इतना नाम यादगार नहीं आता है तो आप ज़रूरी नहीं है कि लिखेंगे तभी सही है, लेकिन ये दो चीज़ें याद रखिएगा। यहाँ पे डी I A C होगा यानी डेक्स होगा, और यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे हमारा हो जाता है, यहाँ पे हमारा हो जाता है ट्राइक, ठीक है। यहाँ पे जैसे कि डी I A C लिखा है तो आप यहाँ पे लिख देंगे टी I A C, ठीक है। तो ये मेन डिफरेंट यहाँ पे है, और सेम टू सेम यहाँ पे जो फिगर बना है ऐसे ही फिगर आपको बनाने हैं थोड़े से अच्छे लगने के लिए। फ्यूज वगैरह लगाने हैं तो फ्यूज भी आप यहाँ पे लगा सकते हैं, दिखा सकते हैं कि इससे ज़्यादा वोल्टेज हुआ तो ये फ्यूज हो जाएगा और जो हमारा fan regulator है बंद हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से आप इनपुट आउटपुट दे सकते हैं, ज़्यादा इसमें हार्ड नहीं है। इस तरह के आपके फिगर fan regulator के पूछे जाएंगे और आप आसानी से बना सकते हैं, ठीक है। तो आप एक बात और कि यदि आपने गलती से कभी इसको नीचे या कभी ऊपर बना दिए तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, इसको आप ऊपर नीचे कहीं भी बना सकते हैं। ये जो पार्ट है इस पार्ट को ऊपर भी पलट सकते हैं और इस पार्ट को नीचे भी पलट सकते हैं, ठीक है। तो उसको आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जैसे यहाँ पर आपने इनपुट दिया है, ठीक है, फिर यहाँ पर आपने ये लगा दिया है, फ्यूज लगा दिया है, जिससे कि हमारा जो लाइट होती है उसकी कंट्रोलिंग हो जाती है। इससे थोड़ी सी अगर लाइट ज़्यादा हुआ तो फ्यूज हो सकता है यहाँ पे, इसलिए यहाँ पे लगाया गया है। बाकी बात यहाँ पे जो आपका ट्रांजिस्टर वगैरह लगा है तो यहाँ पे सेम टू सेम ट्रांजिस्टर लगाना है, चाहे आप उल्टा करके लगाइए या सीधा करके लगाइए। लोड फैन यहाँ पे लगाने हैं, ठीक है। बाकी बात जो भी जो डायग्राम है सेम टू सेम है, ज़्यादा कुछ डिफरेंट नहीं है। आप थोड़ा बहुत डिफरेंट करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि फ़ैन बहुत प्रकार से होते हैं। तो आपको डायरेक्ट पूछा जाएगा कि फ़ैन का आप जो सर्किट होता है उसको बनाइए, तो आप कुछ इस तरह से बना सकते हैं, ठीक है। सिंपल आपको करना क्या है कि चारों तरफ का लाइन खींच देना है, बीच में आपको प्रतिरोध दे देना है, ठीक है। डायोड वगैरह लगा देना है, ट्रांजिस्टर लगा देने हैं, हो गए, तैयार हो गया आपका, और ज़्यादा कुछ इसमें करने नहीं है। अब हम लोग ट्रक जो लाइन है उसको देखते हैं।
तो गाइज़ यहाँ पे आपके दिमाग पे आता होगा कि हाईवे वगैरह कुछ इस तरह से बनते हैं, तो बिल्कुल आपको इस तरह से नहीं बनाने हैं, ठीक है। यदि आपको सिंपल रोड पूछा जाए तो आप इस तरह से बना बता बना सकते हैं, लेकिन वो पूछेगा नहीं। जो पूछेगा और जिस तरह से बनाने हैं उसको आप सभी को हम बताते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको कहेगा कि यहाँ के ट्रक लाइन का परिपथ आरेख खींचिए और उसका वर्णन कीजिए। एक बात और कि जो हमने fan regulator के बारे में भी बात किया, तो fan regulator के बारे में आपने हमने बस केवल बताया कि fan regulator ऐसे बनता है। अगर उसके बारे में आप लिखना चाहते हैं तो अपने मन से लिखिएगा, ठीक है, अपने दिमाग लगा के लिखिएगा कि हमारा यहाँ से इनपुट स्टार्ट हुआ है और यहाँ हमारा आउटपुट मिला है, इतना हमने वोल्टेज दिया है, जो भी चीज़ आपने वहाँ पर किया है, आपने ट्रांजिस्टर लगाया है, आपने सर्किट लगाया है, कौन से क्या किए हैं, आप पूरा लगा वहाँ पे बताएंगे विधिवत में, ठीक है। यानी जो आप वहाँ पे देख रहे हैं वही चीज़ वर्णन करेंगे, आप इधर उधर की चीज़ें नहीं लिखेंगे। आप कभी भी याद करके जाएंगे तो आप भूल जाएंगे, इसलिए जो चीज़ देखते हैं जिस तरह करते हैं उसी को वहाँ पे वर्णन करना होता है, ठीक है। तो ज़्यादा ज़्यादा वर्णन करने की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि आपको एक ही पेज मिलेगा जिसमें दोनों तरफ लिखना होता है, वो बहुत बड़ा पेज मिलेगा, ठीक है। तो उसी में सब चीज़ ज़्यादा जितना क्वेश्चन होता है सभी के सारे के सारे लिखने होते हैं, वहीं से आपको सिक्सटी नंबर लाने होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अब हम लोग ट्रक लाइन जो हमारा सर्किट है उसको देखते हैं। ट्रक लाइन यानी Highway ट्रक लाइन जो है किस तरह से बनते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, दिमाग पे ये डालना है, ठीक है, कि ट्रक लाइन या जैसे कि हम लोग जो रोड होते हैं जहाँ पे हाईवे वगैरह होते हैं, या फिर कह सकते हैं जहाँ पे हम लोग को टोल गेट होती है, किस तरह से डिज़ाइन कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं कि ये हमारा रोड है जिससे कि हम लोग आते जाते हैं, ठीक है। ये हमारा देखिए यहाँ पे लिखा है कि पाथ है हमारा, जो हमारा रास्ता है, तो कुछ इस तरह से रास्ते यहाँ पे देखे गए हैं। दूसरी बात कि यहाँ पे सबसे पहले हमारा बनाना है टोल हाईवे, हाईब्रिड यहाँ पे लिखा गया है, माने टोल गेट जो होता है यहाँ पे आपको दिखाना है, चतुर्भुज बनाकर वर्ग बनाकर यहाँ पे टोल हाइब्रिड दिखा दीजिएगा, ठीक है। दूसरी बात कि यहाँ पे एक्सचेंज करने के लिए एक ऑप्शन दीजिएगा जहाँ पे आपका टेलीफोन नंबर वन रहेगा। ये एक साइड का हुआ, माने यदि कोई इधर से व्यक्ति जा रहा है तो इसके साइड का ये हो गया। दूसरे साइड के कि अगर अब यहाँ से चला है तो दूसरे साइड का यहाँ पे दिखाया गया है, ये दूसरा साइड है, तो यहाँ से दूसरे साइड का दिखाया गया है कि फिर से टोल गेट उसके आता है। जैसे कि यदि आप सपोज that माने तो मान लीजिए कि आप एक टोल गेट आया आपके पास, तो आगे जाएंगे कुछ देर दूर, इसके बाद फिर से टोल गेट आता है, तो उसी तरह यहाँ पे भी दो टोल गेट एक ही जहाँ आप सभी को दिखा दिया गया है, ठीक है। बाकी बात है आप लोग थोड़ा सा बस बॉक्स बनाने सीख जाइए, ज़्यादा कुछ नहीं है इसमें, तीन बॉक्स नीचे तीन बॉक्स ऊपर बनाने हैं, ठीक है, तीन तीन बॉक्स ऊपर नीचे बनाने हैं। बाकी बात यहाँ पे पूरे बॉक्स बॉक्स बना दीजिएगा, यहाँ पे बीच में स्पेस रखना चाहिए, ये थ्री बॉक्स इधर थ्री बॉक्स इधर, ठीक है। और टेलीफोन के लिए एक नंबर दे दीजिएगा, ये टेलीफोन नंबर वन हो गया, टेलीफोन नंबर बी, यहाँ पे एक्सचेंज करने के लिए वो ए और बी दे दिया हमने, और सेम टू सेम चीज़ यहाँ पे हमने लिख दी है। ये टोल गेट आपका हो गया, toll gate one number one two हो गया, ठीक है। फिर यहाँ पॉजिटिव ट्रांसमीटर लगाएंगे तो ठीक है, नहीं तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। तो आपको यहाँ पे तीन चीज़ें देनी है, एक तो जो पॉसिबल हो जाएगा पॉजिटिव ट्रांसमीटर लगा दीजिएगा, टोल गेट हाइब्रिड लगा दीजिएगा, एक्सचेंज करने के लिए लगा दीजिएगा, फिर यहाँ पे टेलीफोन दे दीजिएगा, ठीक है।
बाकी बात यहाँ पे तीन चीज़ें आपको इस तरह से कि हमारा जो ट्रक लाइन है यानी वायर ट्रक सर्किट जो है कुछ इस तरह से इधर से इधर गाड़ी जा रही है, इस इधर से इधर गाड़ी जा रही है, ठीक है। एम्पलीफायर लगाना है तो ऊपर एम्पलीफायर इस तरह से दिखा सकते हैं। तो जो ट्रक Highway ट्रक लाइन है उसको आपको इस तरह से दिखाने हैं, ठीक है। दूसरी बात कि यहाँ पे कह रहा है कि उसको आरेख खींचकर वर्णन कीजिए, तो आपने जो जैसे जैसे यहाँ पे लगाया वही चीज़ यहाँ पे लिखा है। देखिए लिखा है कि दो टेलीफोन एक्सचेंज को जोड़ने में जिस परिपथ का प्रयोग होता है या हो मतलब किया जाता है Highway ट्रक लाइन परिपथ कहते हैं। यानी देखिए यहाँ पे एक टेलीफोन यहाँ लगा है, एक टेलीफोन यहाँ लगा है। अभी इस दोनों को ही एक्सचेंज करने के लिए कह रहा है, उसे ही Highway ट्रक लाइन परिपथ कहते हैं। अब एक्सचेंज के मध्य अधिक दूरी को टोल कहा जाता है, यानी टेलीफोन से लेकर कुछ दूरी तक यहाँ पे है जो कि इसको हम लोग टोल गेट कहते हैं। चित्र ए में दिखाया गया है। ट्रक लाइन ब्लॉक आरेख तथा बी में Highway ट्रक लाइन का मानक संकेत प्रभावित है। यहाँ पे कह रहा है ये जो है हमारा, ये हमारा है Highway ट्रक लाइन का ब्लॉक, ठीक है। अब नीचे जो है, नीचे एक सिंपल इसको बोलते हैं, ये संकेत है Highway ट्रक लाइन मानक का संकेत आपको बनाने हो तो आप ऐसे कीजिएगा, ऐसे ऐसे दो बार कर दीजिएगा, ठीक है। तो ये आपका बन जाएगा डायरेक्ट Highway ट्रक लाइन का संकेत। तो आपको अगर दिखाने हैं जब ये क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आप संकेत भी दिखा दीजिएगा और ये बना के दिखा दीजिएगा, ठीक है। तो आपको कुछ इस तरह से ट्रक लाइन का जो Highway ट्रक लाइन या कह सकते हैं Highway ट्रक लाइन का जो Diagram है कुछ इस तरह से सर्किट बनाने हैं, ठीक है। बिल्कुल गलत मत कीजिएगा, आपको बहुत बस दिमाग पे रखिएगा कि Highway ट्रक लाइन आया मैंने बॉक्स बहुत सारा बनेगा, तीन बॉक्स ऊपर, तीन बॉक्स नीचे, तीन बॉक्स ऐसे, फिर इधर बनेगा इधर बनेगा, क्या क्या लिखा जाए इसमें थोड़ा सा याद रख लीजिएगा, ठीक है। पूरा आप आ, जो आपका पेंसिल है बस उसी से बना सकते हैं, ठीक है। तो ज़्यादातर गलती करने की कोशिश मत कीजिएगा, एक बार में ही बन जाए तो अच्छा है, ठीक है। अब हम अपने बारे में थोड़ी बता दें, ये सारी चीज़ें हमारे आए हुए थे, तो हमने क्या किए थे कि मैं एक बार जो बना दिया था, बना देता था उसको मतलब छूता ही नहीं था, ठीक है। यानी एक बार बना दिया तो बना दिया। आपसे एक डायरेक्ट पूछ लिया लेता है कि एन पी एन ट्रांजिस्टर और पी एन पी ट्रांजिस्टर कैसे बनता है। आपने इंटर में यदि पढ़ा होगा तो ठीक है, एन पी एन और पी एन पी ट्रांजिस्टर कैसे बनता है आपको डायरेक्ट पूछ लेता है, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में आप सभी को बताएंगे। आज दो चीज़ें हमने बताए हैं तो दोनों में से एक पक्का है आना, या तो fan regulator आ सकता है या तो ये आ सकता है, ठीक है। हो सकता है दोनों भी पूछ दे, कोई इसमें ऐसा नहीं है, लेकिन हम बता रहे हैं जो इंपॉर्टेंट है वही हम आप सभी को इसमें बता रहे हैं। तो हमने जितने भी क्वेश्चन थे सारे के सारे हमने अटेंड किए थे और सब सही सही किए थे, बस उसके बारे में हमने ज़्यादा नहीं लिख पाया था क्योंकि स्पेस नहीं था। तो आप ज़्यादा फिगर बनाइएगा, लिखने की कोशिश मत कीजिएगा, लिखने की कोशिश कम कीजिएगा, इस तब अच्छे नंबर आ जाएंगे। तब भी हमारे पैंतीस या चालीस नंबर के आसपास आ गए थे, पैंतीस नंबर के आसपास। तो आप यदि अगर नंबर अच्छा चाहते हैं तो ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए, बस प्रैक्टिस की ज़रूरत है और कुछ की ज़रूरत नहीं है। आप यदि इसको बना लेते हैं तो लिख भी लेंगे उसके बारे में, ठीक है। तो I hope कि आप सभी लोग को ट्रक लाइन यानी highway of truck line circuit और fan regulator सर्किट दो चीज़ें आप लोग को यहाँ पे समझ में आ गया होगा।
तो गाइस दो चीज़ें के बारे में आज हमने बात किया Technical Drawing में, एक तो circuit of fan regulator, दूसरा हमने बात किया highway of truck line diagram. तो दो चीज़ें आप लोग को समझ में आ गया होगा कि आपको किस तरह से बनाने हैं, आपको एग्जाम में किस तरह से करने हैं, ठीक है। बस आपके पास कॉन्फिडेंस होना चाहिए, ठीक है, और आप सारे के सारे डायग्राम अच्छे से बना लेंगे। आप लिखने की ज़्यादा इसमें कोशिश मत कीजिएगा, क्योंकि ये लिखने वाला सब्जेक्ट नहीं है, बनाने वाला है। और हमने बताया है कि आपको किसी भी माध्यम की ज़रूरत नहीं है, बस आपके पास पेंसिल होना चाहिए, रबड़ होना चाहिए और आपके पास एक इंच होना चाहिए, ठीक है, जिससे कि आप लोग लाइन अच्छे से खींच सके, ठीक है। तो एकदम आपको लगेगा कि आपने एकदम मन से बनाया है, ठीक है, तो आपको बिल्कुल डरने की ज़रूरत नहीं है। और लास्ट में हम आपको पेज से बता देंगे कि किस तरह से आपको एग्जाम में लिखने हैं, कैसे आपको पेज मिलते हैं, किस तरह से आप लिखेंगे कि आप सारा का सारा क्वेश्चन ए कर सकेंगे, ठीक है। तो ये लास्ट में बताएंगे और कुछ ट्रिक्स आपको लास्ट में बताएंगे, ठीक है। तो आप लोग वीडियो देखते रहिए। I hope कि आप सभी लोग को ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आएगा लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।